पुलिस दिप सिंख सिद्धू की गिरहतारी हुई उसके लिए दस दिन की पुलिस रेमान मांगी गयी है दीप केवकील ने पुलिस रेमान कहाना के विरोध किया दीप से कुछ भी बरामद नहीं हुआ है दीप के वकील के मताबिक कोई सिस्रीवी फूटेज नहीं और दीप के वक्तिल की मुदाबक, इकस्षिरी भी फोटेश है, बरावनदगी की जरूत नहीं है पुलिस दीप सिंग सिद्दू की दस दन की निवान चाहती है, इधर पुलिस ने कहा है कि दीप सिंग सिद्दू भीड को उसा रहा था वही दीव सिंग से दू जिसने तिरंगे को अपमानित किया तिरंगे को हटा कर वहाँ धार्मिक छंडा चड़ाने की जुर्रत ग्लाल किले का वनेगार खालिस्तानी साज़िश करता साज़िश की FTI का महरा देश द्रोही दीव सिंग सद्धू आखिरकार 15 दिन बाद किरफ्तार कर लिया गया यह वही दीव सिंग सद्धू है जिसने लाल किले के सम्मान को ठेस पहुँचाई यह वही दीव सिंग सद्धू है जिसने लाल किले पर तिरंगे के आगे धार्मिक जंडा लगाया ये वही दीप सिंग सिध्धु है जिसने लाल किले पर लोगों को हड़ताया ये वही गदार दीप सिंग सिध्धु है जिसको महरा बनाकर गदार गैंग ने देश को बदराम करने की स्क्रिप्ट लिखी स्क्रिप्ट के हिसाब से अभीने करने वाला गदार तो सलाखों के पीछे चला गया लेकिन अब हिंदुस्तान पूछ रा है साजश के डारेक्टर यानि की मास्टर माइंड कहा है क्या दीप सिंग सिद्धु की गिरफतारी के बाद हर साजश से परदा हटेगा क्योंकि गिरफतारी के साथ ही उसका कनेडा कनेक्शन तो सामने आ चुका है अब मास्टर माइंड के चेहरे भी सामने आएंगे हम पर्टिकुलर किसी के नाम में नहीं जाना चाहते हैं जो भी देश विरोधी हरकत करेगा उसको कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए योगिंद्र यादो जैसे लोग किसान थोड़ी हैं इसाहिन वाग में भी खड़े रहते हैं ये कोई छोटी सी प्रदर्सन होती है उसमें भी यही लोग आंदोलन जीवी हैं गदार दीप सिंग सिद्दू, जुगराज सिंग, लखा सदाना जैसे देश द्रोहियों के 26 जनवरी कांड के बार आंदोलन का सच देश के सामने आ गया हिंसा ना होने की गारंटी लेने वाले योगेंदर यादव, दर्शन पाल जैसे चेहरों के महों पर कालिक पुद्गर लेकिन राकेश टिकैर रोध होकर किसानों को ब्लैक मिल कर आंदोलन को जिन्दा रखने की कोशिश कर रहे हैं तो क्या उसकी वज़वी साज़िश की FDI हैं? देश पूछ रहा है, महरा गिरफतार तो मास्टर माइंड कब तक रहेंगे फराद? महरा गिरफतार साज़िश करता मास्टर माइंड कब होंगे गिरफतार? यही सवाल क्यूंकि इस वक्त एक और बड़ी ख़वर सुन लीजेए इसी पर भहस करूंगी लेकि लाल किला हिंसा केस में दीप सिद्धु को पुलिस रिमान मिल चुकी है साथ दिन की पुलिस रिमान पर है दीप सिद्धु अब पहले दस दिन की रिमान मांग रही थी पुलिस लेकिन दीब के वकील ने कहा कि सिस्री भी पुटेश है कोई चीज बरामत नहीं है इसकी जुरत नहीं है रिमांट का विरोध कर रहे थे लेकिन अब दीब सिंग सिद्धू की पुलिस रिमांट साथ दिन की मिल चुकी है